Welcome to robustnews, इस चैनल पर आपका स्वागत है। सरकारी स्कूल में घुसकर अजनबी ने दो लड़कियों का किया यौन उत्पीड़न, पॉक्सो के तहत केस दर्ज। आपको हम सीधे लेते चलते हैं राजधानी दिल्ली में नगर निगम एमसीडी द्वारा संचालित एक स्कूल में कक्षा के अंदर एक अज्ञात व्यक्ति द्वारा कथित तौर पर दो लड़कियों के कपड़े जबरन उतारने का मामला सामने आया। यह घटना तब हुई जब बच्चे अपने शिक्षक के आने का इंतजार कर रहे थे। अब तक इस संबंध में किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। दिल्ली महिला आयोग ने बुधवार को कहा कि पूर्वी दिल्ली में एक सरकारी स्कूल की कक्षा में एक व्यक्ति कथित तौर पर घुसा और उसने आठ वर्ष की दो लड़कियों का यौन उत्पीड़न किया तथा छात्रों के सामने कपड़े उतार कर पेशाब किया। आयोग ने दावा किया कि जब छात्राओं ने इस घटना की जानकारी प्राचार्य और शिक्षक को दी तो उन्होंने उन्हें चुप रहने और भूल जाने को कहा। पुलिस के मुताबिक स्कूल के प्रवेश द्वार और परिसर में कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा था। दिल्ली पुलिस ने बताया कि भजनपुरा में पूर्वी दिल्ली नगर निगम ईडीएमसी के स्कूल में लड़कियों के उत्पीड़न के संबंध में एक मामला दर्ज किया है। पुलिस ने घटना से संबंधित विस्तृत जानकारी नहीं दी। दिल्ली महिला आयोग ने इस संबंध में पुलिस और पूर्वी दिल्ली नगर निगम को एक नोटिस जारी किया है। पूर्वी दिल्ली के महापौर श्याम सुंदर अग्रवाल ने कहा कि एक चूक हुई है और जांच के आदेश दिए गए हैं। नगर निगम के स्कूलों में कक्षा पाँच तक के छात्र पढ़ते हैं। दिल्ली महिला आयोग ने 30 अप्रैल को जारी नोटिस में कहा कि स्कूल असेंबली के बाद बच्चे कक्षा में अपने शिक्षक का इंतजार कर रहे थे, तभी एक अजनबी कक्षा में घुस गया। नोटिस में कहा गया, कथित तौर पर उसने एक बच्ची के कपड़े उतारे और उसने अश्लील शब्द कहे। इसके बाद वह दूसरी लड़की के पास गया और उसके तथा अपने कपड़े उतारे। इसके बाद आरोपी ने कक्षा का दरवाज़ा बंद कर दिया और बच्चों के सामने पेशाब किया।
आयोग ने कहा, यह एक गंभीर मामला है और इस पर तत्काल कार्रवाई की जानी चाहिए। मामले की जांच के लिए विशेष दस्ते का गठन किया गया है। Welcome to robust news. Robust news में आपका फिर एक बार स्वागत है। कैसे टीपू सुल्तान ने लड़कर दलित महिलाओं को अपना स्तन ढकने का अधिकार दिलाया था? क्वेश्चन है। केरल के त्रावणकोर इलाके, खास तौर पर वहां की महिलाओं के लिए 26 जुलाई का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। इसी दिन अठारह सौ उनसठ वन एट फाइव नाइन में वहां के महाराजा ने अवर्ण औरतों को शरीर के ऊपरी भाग पर कपड़े पहनने की इजाज़त दी थी। अजीब लग सकता है, पर केरल जैसे प्रगतिशील माने जाने वाले राज्य में भी महिलाओं को अंगवस्त्र या ब्लाउज पहनने का हक पाने के लिए 50 साल से ज़्यादा सघन संघर्ष करना पड़ा। अब आपको हम बताते चलें कि स्तन ढकने को लेकर क्या नियम थे। इस कुरूप परंपरा की चर्चा में खास तौर पर निचली जाति नादर की स्त्रियों का जिक्र होता है, क्योंकि अपने वस्त्र पहनने के हक के लिए उन्होंने ही सबसे पहले विरोध जताया। नादर की एक उपजाति नादान पर यह बंदिशें उतनी ही नहीं थी। उस समय न सिर्फ अवर्ण बल्कि नंबूदिरी, ब्राह्मण और क्षत्रिय नायर जैसे जातियों की औरतों पर भी शरीर का ऊपरी हिस्सा ढकने से रोकने के कई नियम थे। नंबूदिरी औरतों को घर के भीतर ऊपरी शरीर को खुला रखना पड़ता था। वे घर से बाहर निकलते समय ही अपना सीना ढक सकती थी, लेकिन मंदिर में उन्हें ऊपरी वस्त्र खोलकर ही जाना होता था। नायर औरतों को ब्राह्मण पुरुषों के सामने अपना वक्ष खुला रखना होता था। सबसे बुरी स्थिति दलित औरतों की थी, जिन्हें कभी कहीं भी अंगवस्त्र पहनने की मनाही थी। पहनने पर उन्हें सजा भी हो जाती थी। एक घटना बताई जाती है जिसमें एक निम्न जाति की महिला अपना सीना ढककर महल में आई तो रानी अतिंगल ने उसके स्तन कटवा देने का आदेश दे डाला। इस अपमानजनक रिवाज के खिलाफ 19वीं सदी के शुरू में आवाज़ें उठनी शुरू हुई।
उच्च वर्ग के लोग जबरन महिलाओं के वस्त्र उतार देते थे। 18वीं सदी के अंत और 19वीं सदी के शुरू में केरल से कई मजदूर, खासकर नादान जाति के लोग चाय बागानों में काम करने के लिए श्रीलंका चले गए। बेहतर आर्थिक स्थिति, धर्म बदलकर ईसाई बन जाने और यूरोपीय असर की वजह से इनमें जागरूकता ज़्यादा थी और ये औरतें अपने शरीर को पूरा ढकने लगी थी। धर्म परिवर्तन करके ईसाई बन जाने वाली नादर महिलाओं ने भी इस प्रगतिशील प्रगतिशील कदम को अपनाया। इस तरह महिलाएँ अक्सर इस सामाजिक प्रतिबंध को अनदेखा कर सम्मानजनक जीवन पाने की कोशिश करती रही। यह कुलीन मर्दों को बर्दाश्त नहीं हुआ। ऐसी महिलाओं पर हिंसक हमले होने लगे। जो भी इस नियम की अवहेलना करती उसे सरे बाजार अपने ऊपरी वस्त्र उतारने को मजबूर किया जाता। अवर्ण औरतों को छूना न पड़े, इसके लिए सवर्ण पुरुष लंबे डंडे के सिरे पर छुरी बाँध लेते और किसी महिला को ब्लाउज या कंचुकी पहना देखते तो उसे दूर से ही छुरी से फाड़ देते। यहाँ तक कि वे औरतों को इस हाल में रस्सी से बांधकर सरेआम पेड़ पर लटका देते ताकि दूसरी औरतें ऐसा करते डरें। टीपू सुल्तान ने दलित महिलाओं को दिलाया था सम्मान से जीने का अधिकार। सोशल मीडिया पर ब्राह्मणवादी यानी मनुवादी लोग मातम मनाते हैं कि टीपू ने 700 ब्राह्मणों को मार दिया था। टीपू सुल्तान ने अछूत महिलाओं को स्तन ढकने की अनुमति दी थी। वही खीज आज निकाली जा रही है। कोई भी राजा हो, क्या वह अन्याय इसलिए ना देखें और दंड ना दें कि वो यह अन्याय उसके धर्म का नहीं और इस कारण से भविष्य में उस पर अन्य धर्मों के ऊपर किए अत्याचार के लिए गालियाँ दी जाएगी। संघी और वाम इतिहासकारों ने टीपू सुल्तान को लेकर थोड़ा बड़ा दिल दिखाया, पर अब टीपू सुल्तान को भी विवादित करने का प्रयास किया गया और औरंगजेब के जैसा बनाने का प्रयास किया गया। इतिहासकार टीपू सुल्तान के प्रति इसलिए झूठ न लिख सके क्योंकि टीपू सुल्तान का सारा इतिहास बहुत करीब के दिनों का है।
आपको बताते चले, साथ ही यह तथ्य और सबूत है कि वह अंग्रेज़ों से लड़ते हुए शहीद हुए और अपनी पूरी सल्तनत बर्बाद कर दी। दरअसल उसको बदनाम भी केवल सवर्ण कर रहे हैं। हकीकत यह है कि यदि इस देश के इतिहास को यदि निष्पक्ष रूप से लिख दिया जाए तो आज अचानक पैदा हो गए बड़े बड़े महापुरुष नंगे हो जाएँगे और जिन्हें खलनायक बनाया जा रहा है वह देश के महापुरुष हो जाएँ। अब आपको एक नेक्स्ट सवाल है, संघ को टीपू सुल्तान से इतनी नफरत क्यों होती है? राजाओं की साम्राज्यवाद के कारणों से हुई लड़ाइयों को हिंदू मुस्लिम की लड़ाई प्रस्तुत किया जा रहा है और लड़ाई में मरने वाले सैनिकों को गिन गिन कर बताया जा रहा है कि इतने वध उस मुस्लिम शासक ने किए। जैसे हिंदू राजाओं ने युद्ध में विरोधी सेनाओं का धर्म देखकर ही मारा हो कि केवल मुस्लिम सैनिक मारे जाए, हिंदू सैनिकों को कोई नुकसान ना हो, चाहे विरोधी सेना का ही क्यों ना हो। तब तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, पर अब ऐसा ही किया जा रहा है। ब्रिटेन की नेशनल आर्मी म्यूजियम ने अंग्रेजी हुकूमत से लोहा लेने वाले 20 सबसे बड़े दुश्मनों की लिस्ट बनाई है, जिसमें केवल दो भारतीय योद्धाओं को ही इसमें जगह दी गई। नेशनल आर्मी म्यूजियम के आलेख के अनुसार टीपू सुल्तान अपनी फौज को यूरोपियन तकनीक के साथ ट्रेनिंग देने में विश्वास रखते थे। टीपू विज्ञान और गणित में गहरी रुचि रखते थे और उनकी मिसाइलें अंग्रेज़ों के मिसाइल से ज़्यादा उन्नत थी, जिनकी मारक क्षमता दो किलोमीटर तक थी। आपको बता दें, जो अंग्रेज टीपू से इतना घबराते थे, उनके बनाए झूठे इतिहास को दिखाकर संघ के लोग टीपू का विरोध कर रहे हैं। सच यह है कि विरोध कर रहे ऐसे लोग ही भारत के निष्पक्ष इतिहास के लिखने पर नंगे हो जाएँगे, क्योंकि यही लोग हर दौर में अत्याचारी रहे हैं और इसी अत्याचार को करने के लिए इन लोगों ने टीपू से अंग्रेज़ों की लड़ाई में अंग्रेज़ों का साथ दिया था। टीपू सुल्तान को हराने के लिए सारे राजाओं ने अंग्रेज़ों से दोस्ती कर ली। त्रावणकोर के स्वर्ण महाराजा, मराठे और हैदराबाद के निजाम अंग्रेज़ों के सबसे बड़े मित्र थे। चारों ने मिलकर अके, एक अकेले टीपू सुल्तान के विरुद्ध युद्ध किया, जिससे इनकी अय्याशियाँ चलती रहे और देश जाए भाड़ में, चाहे इस पर अंग्रेज़ों का राज हो या राक्षसों का। दरअसल जो ब्राह्मणों की हत्याएँ करने का आरोप टीपू सुल्तान पर है, वह त्रावणकोर राज्य में है, जहां का ब्राह्मण राजा निरंकुश और अय्याश था।
उसके जुल्मों से वहाँ की जनता को छुटकारा दिलाने के लिए टीपू ने उस पर आक्रमण किया था और युद्ध में त्रावणकोर की सेना में शामिल ब्राह्मण मारे गए। अंततः राजा को वहाँ की दलित महिलाओं को न्याय देना पड़ा। 1814 में त्रावणकोर के अंग्रेज़ों के चमचे दीवान कर्नल मुनरो ने आदेश निकलवाया कि ईसाई नादान और नादर महिलाएँ ब्लाउज पहन सकती हैं, मगर इसका कोई फ़ायदा न हुआ। उच्च सवर्ण के पुरुष इस आदेश के बावजूद लगातार महिलाओं को अपनी ताकत और असर के सहारे इस शर्मनाक अवस्था की ओर धकेल रहे। आठ साल बाद फिर ऐसा ही आदेश निकाला गया। एक तरफ़ शर्मनाक स्थिति से उबरने की चेतना का जागना और दूसरी तरफ़ समर्थन, दूसरी तरफ़ समर्थन में अंग्रेज़ी सरकार का आदेश। ज़्यादा महिलाओं ने शालीन कपड़े पहनने शुरू कर दिए। अदालत में गवाही देने के लिए भी अंगवस्त्र उतार कर अंदर जाना पड़ा था। इधर उच्च वर्ग के पुरुषों का प्रतिरोध भी उतना ही तीखा हो गया। एक घटना बताई जाती है कि नादर ईसाई महिलाओं का एक दल निचली अदालतों में ऐसे ही एक मामले में गवाही देने पहुँचा। उन्हें दीवान मुनरो की आँख के सामने अदालत के दरवाजे पर अपने अंगवस्त्र उतार कर रख देने पड़े, तभी वे भीतर जा पाई। संघर्ष लगातार बढ़ रहा था और उसका हिंसक प्रतिरोध भी। सवर्णों के अलावा राजा खुद भी परंपरा निभाने के पक्ष में था। क्यों न होता? आदेश था कि महल से मंदिर तक राजा की सवारी निकले तो रास्ते पर दोनों ओर नीची दलित जातियों की अर्धनग्न कुंवारी महिलाएँ फूल बरसाती हुई खड़ी रहें। उस रास्ते के घरों के छज्जों पर भी राजा के स्वागत में औरतों को खड़ा रखा जाता था। राजा और उसके काफिले के सभी पुरुष इस दृश्य का भरपूर आनंद लेते थे। आखिर अठारह में इस मामले में एक महत्वपूर्ण मोड़ आया। सवर्ण पुरुषों की लगातार नाराज़गी के कारण राजा ने आदेश निकलवा दिया कि किसी भी दलित जाति की औरत अपने शरीर का ऊपरी हिस्सा ढक नहीं सकती। अब तक ईसाई औरतों को जो थोड़ा समर्थन दीवान के आदेशों से मिल रहा था, वह भी खत्म हो गया। अब हिंदू ईसाई सभी वंचित महिलाएँ एक हो गई और उनके विरोध की ताकत बढ़ गई। सभी जगह महिलाएँ पूरे कपड़ों कपड़ों में बाहर निकलने लगी। इस पूरे आंदोलन का सीधा संबंध भारत की आज़ादी की लड़ाई के इतिहास से भी है।
टीपू सुल्तान ने त्रावणकोर को हराकर इस रूढ़िवादी व्यवस्था का अंत किया। टीपू सुल्तान ने इसी अन्याय को समाप्त करने के लिए त्रावणकोर पर आक्रमण किया, जिससे त्रावणकोर की सेना के तमाम लोग मारे गए, जिसे आज ब्राह्मणों के वध के रूप में बताकर उनका विरोध किया जा रहा है। उसी युद्ध में विरोधियों ने ऊँची जातियों के लोगों, दुकानों और सामान को लूटना शुरू कर दिया। राज्य में शांति पूरी तरह भंग हो गई। दूसरी तरफ़ नारायण गुरु और अन्य सामाजिक धार्मिक गुरुओं ने भी इस सामाजिक रूढ़ी का विरोध किया और अंततः 26 जुलाई अठारह सौ उनसठ को वहाँ के राजा ने दलित औरतों को स्तन ढकने की अनुमति प्रदान की। टीपू सुल्तान से वही खीज आज निकाली जा रही है। जरा सोचिएगा कि त्रावणकोर का राजा कोई मुस्लिम होता और दलितों के साथ ऐसा व्यवहार होता तो आज क्या स्थिति होती, और यदि टीपू कोई दीपू होता तो आज के दौर में दलित औरत को स्तन ढकने के लिए अनुमति नहीं मिल पाती। खबर कैसी लगी? चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी राय दें। Thanks audience, thanks listener.